UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री Narendra Kashyap जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। आजमगढ़ और रामपुर में चुनाव चल रहे हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे। सर, मेहनत किया आपने कई दिनों तक, क्या लग रहा है कि इस बार कामयाबी मिल पाएगी भारतीय जनता पार्टी को, क्योंकि आजमगढ़ और रामपुर दोनों समाजवादी पार्टी के गढ़ माने जाते हैं।
ये बात ठीक है कि पिछले लोकसभा के चुनाव में, आम चुनाव में आजमगढ़ और रामपुर दोनों सीटों पर ही समाजवादी पार्टी को विजय मिली थी, लेकिन इस दरमियान में UTTAR PRADESH में जो माननीय मुख्यमंत्री जी योगी जी के नेतृत्व में विकास के कार्यों को गति मिली है, देश में मोदी जी के नेतृत्व को और मजबूती मिली है, जिस प्रकार से जनता का सहयोग समर्थन इस बार भारतीय जनता पार्टी को मिला है, मुझे लगता है कि इस बार दोनों ही सीटों पर दोनों ही लोकसभा सीट के मतदाता भारतीय जनता पार्टी को अपना आशीर्वाद देंगे, भारतीय जनता पार्टी की जीत होगी। चूँकि रामपुर लोकसभा की सीट पर मेरी जिम्मेदारी लगी थी काम करने की और मैंने वहाँ कई दिन काम किया है। मैंने देखा कि मतदाता, दोनों ही लोकसभा के मतदाता अब इस बात के साथ संतुष्ट हैं कि जहाँ डबल इंजन की सरकार हो, ऐसे में अगर सांसद भी भारतीय जनता पार्टी का बनता है तो निस्संदेह विकास को गति मिलेगी, रोजगार को गति मिलेगी। तो उम्मीद है जिस तरह का रुझान मतदाताओं का आ रहा है, दोनों ही सीटों पर भारतीय जनता पार्टी इस बार विजयी होने वाली है।
आजम खां की तकरीरें सुनी गईं, जिस तरह से उन्होंने कहा, कहा कि जालिमाना हुकूमत है और हुकूमत ने इतने जुल्म ढाए हैं हम लोगों के ऊपर कि जिसको बयान नहीं किया जा सकता शब्दों में। तमाम बातें उन्होंने अपने ऊपर जुल्म और ज़्यादती को लेकर कही और उसी को लेकर प्रचार किया। तो क्या लगता है आजम खान का जो ये बयान आया है, इसको लेकर क्या कहेंगे? क्या जुल्म वाकई में उन पर हुआ है?
आजम खान साहब के बयानों का कोई मतलब इसलिए नहीं है कि सभी मामले सब जुडिस हैं, न्यायालय को निर्णय लेना है, सही क्या है और गलत क्या है। लेकिन रामपुर की जनता इस बात को जरूर जानती है कि समाजवादी पार्टी की सरकारों में आजम खान साहब ने रामपुर की जनता के साथ जो इनजस्टिस किया, जो अन्याय किया, जमीनों को हड़पना और संपत्ति पर कब्जा करना, अपने ही परिवार के अंदर सियासत को समेट के रखना, ये तमाम चीज़ें रामपुर की जनता, UTTAR PRADESH की जनता जानती है। इसलिए ये तमाम जो बयान है आजम खान साहब के, वो शायद इस बार उनके काम आने वाले नहीं हैं। लोगों का भरोसा भारतीय जनता पार्टी पे बढ़ा है, मोदी योगी की सरकार पे बढ़ा है और ख़ासतौर से रामपुर की जनता को इस बात का एहसास है कि यदि भाजपा को वहाँ पे जीत मिलेगी तो निश्चित है रामपुर के विकास में भी बढ़ोतरी होगी।
आजम खां एक बात और कहते थे, आपने कहा कि ये उनके बयान के कोई मायने नहीं है, उन्होंने जुल्म किया है वहाँ की जनता के ऊपर, लेकिन आजम खां ये कहते हैं जुल्म और ज़्यादती की मिसाल यहीं से मिलती है कि उनके ऊपर बकरी चोरी का मुकदमा लगाया गया, भैंस चोरी का मुकदमा लगाया गया, यहाँ तक कि भैंस की घंटी की चोरी का मुकदमा लगाया गया। कहा बदले की भावना से राजनीति की गई है उनके ऊपर।
पुल कानून और पुलिस अपना काम कर रही है। पुलिस को जो कंप्लेंट मिली होंगी, शिकवे शिकायत मिली होंगी, उसके आधार पर मुकदमे दर्ज हुए होंगे, उनसे सरकार का कोई संबंध नहीं होता है। तो जो जो विवेचना और पुलिस का पार्ट है उसका जवाबदेही पुलिस की और आ, की है, तो वो उसके बारे में बताएंगे। लेकिन हम ये समझते हैं कि जो भी एफआईआर हुई हैं, जो भी आपराधिक गतिविधियां हुई हैं, उन सब वो सब न्यायालय में चल रही हैं। कोर्ट तय करेगा गलत क्या है और सही क्या है। जनता इस बात को जरूर समझ गई है कि आजम खान साहब ने सत्ता का लाभ हमेशा अपने अपने परिवार के लिए रखा है, जिससे जनता में ना खुशी है, नाराजगी है, और लोग इस बार रामपुर में बदलाव चाहते हैं।
एक आखिरी सवाल ये था, अग्निपथ योजना सरकार की जो आई थी उसको लेकर बड़ा विरोध हुआ, तोड़फोड़ हुई कई जगहों पर, कई जनपदों में देखा गया कि आगजनी भी हुई है, तो क्या कहेंगे अब विरोध कहीं ना कहीं और बढ़ रहा है, जो राजनीतिक दल हैं वो भी इसमें कूद पड़े हैं, इसको लेकर क्या कहेंगे आप?
अग्निपथ योजना देश के नौजवानों को एक बहुत बड़ी सेवा का अवसर है, लेकिन कुछ विपक्षी पार्टी के लोगों ने, कुछ सत्ता विरोधी लोगों ने एक आंदोलन करने की चेष्टा अवश्य की थी, लेकिन अब धीरे धीरे सब लोग समझ गए हैं कि जब दुनिया के पचासों से ज़्यादा देशों में अग्निपथ जैसी योजना का अनुपालन हो रहा है, चीन जैसा देश, अमेरिका जैसा देश पहले से इस योजना को लेकर अपने देश में काम कर रहे हैं, तो अब हमारे देश के लोग भी इस बात को समझ गए हैं कि जब दुनिया में अग्निपथ जैसी योजना का निष्कर्ष रिजल्ट अच्छा है तो निश्चित है हमारे देश के नौजवानों को अग्निपथ का लाभ मिलेगा। देश की सुरक्षा को भी एक बहुत बड़ा इससे मैं समझता हूं कि लाभ होने वाला है। तो धीरे धीरे आंदोलन शांत हो रहा है, लोग सच्चाई को समझ रहे हैं और देश की सरकार अपने मकसद में आगे बढ़ रही है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना Narendra Kashyap जी को, बड़ी ही बेबाकी के साथ उन्होंने बातें कही। उनकी रामपुर में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की तरह ड्यूटी बाकायदा लगाई गई थी और वहां पे उन्होंने जनता से अपील की भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए और साफ तौर पर कहा कि आने वाले समय में रामपुर और आजमगढ़ भी भारतीय जनता पार्टी की झोली में जाने वाला है। कैमरामैन अरशद के साथ सीमा नकवी, भारत समाचार, लखनऊ।